नमस्ते टेस्टी खाना बनादा में मैं बंदना आज सब का हार्दिक स्वागत करती हूँ ठंडी शुरू हो गई है और ठंडी में ही स्ट्रॉबेरी का भी सीजन आता है इस वक्त काफी अच्छे और फ्रेश स्ट्रॉबेरी बाजार में आ रहे हैं आज मैं स्ट्रॉबेरी से रिलेटेड ही कुछ डिस्ट आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ स्ट्रॉबेरी स्मूधी स्ट्रॉबेरी स्मूधी पीने के लिए आपको बाहर जाने की कोई जरूरत नहीं है अगर आपके पास घर पे strawberry है तो आप दो मिनिट के अंदर strawberry की smoothie बना कर घर पे पी सकते हैं फिर चलो देखते हैं हमें उसमें किन-किन चीजों की ज़रुरत पड़ेगी हमें बस इतनी चीजों की ज़रुरत पड़ेगी smoothie बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दही ले लिया है फ्रेश strawberry है अच्छे से मैंने वाश कर लिया है यहाँ पे crushed यह आईस क्यूब्स हैं और यहाँ पे शक्कर तो चलो अब हम बनाना शुरू करते हैं यहाँ पे हमें जार ले लेना है उसके बाद पहले हम अपना strawberry डाल देंगे पूरा और फिर यह हमारा दही समें डाल देंगे यह homemade दही है इसकी रेसिपी हमारे मेरे चैनल पे है आप चेक कर सकते हैं दही की रेसिपी और फिर इसके बाद हमें यह optional है crushed ice cubes अगर मैं आप ठंडा prefer करते हैं अच्छा लगता है आपको तो ही डालना नहीं तो इसको skip भी कर सकते हैं तो हम यह अपना ice cubes डाल देंगे फिर मैंने यहाँ पे 2 teaspoon लिया है sugar इसको भी हम add कर देंगे अब हमें क्या करना है बस इसको जार क हम बंद करके और इसको अच्छे से हम mixer में पीस लेंगे यहाँ पे हमारी स्मूधी रेडी हो गई है अब हम इसको ग्लास में निकाल लेंगे हमारा strawberry smoothie बनकर रेडी हो गया है बस इतना ही टाइम लगता है बनाने में सिर्फ दो मिनट के अंदर हमारा strawberry smoothie बनकर रेडी हो जाता है इस तरह से आप strawberry smoothie बना कर पीएंगे न तो आपको बिलकुल आलस नहीं लगेगा बनाने में देखा कितने जल्दी बन गया हमारा strawberry smoothie अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को like जरूर करना subscribe करना notification bell को press करना बिलकुल भी मत भूलना क्योंकि मेरे नए जितने आने वाले नए रेसिपीज रहेंगे वो आप तक तुरंद पहुच सकते हैं थेंक यू बाई